2022 का पहला मैच कंप्लीट हो चुका है। अब केवल हम लोग प्रेडिक्शन के वीडियो आप सभी को देते हैं, लेकिन मैच होने के बाद हम लोग एक एनालिसिस का वीडियो लेकर के आएंगे हर एक मैच के बाद। और जो हमने गिव अवे कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन पूछा है उसका विनर भी हम लोग हाथों हाथ अनाउंस कर देंगे। पहले क्या है कि हम लोग ज़्यादा गिव अवे पहले रखते नहीं थे, हर एक मैच में नहीं रखते थे, तो हम लोग इसके लिए उतने यूज टू नहीं है, हमारे पास इतना टाइम भी नहीं होता है कि हम लोग हर मैच में गिव अवे रखें फिर अनाउंस करें। तो अब हम लोग कोशिश करेंगे कि हर मैच के बाद एक एनालिसिस का वीडियो आपके सामने लेकर के आएँ और आप सभी को गाइड करें। आज का पीएसएल का मैच बहुत शानदार हुआ। यहाँ पे आपको पता लग जाएगा, मैं आपको टीम दिखाऊंगा कि हम लोग फैंटेसी गेम में बेस्ट क्यों हैं, हमारी टीम सबसे बेस्ट क्यों होती है। इस मैच में फ़खर जमान को हमने अपनी टीम में नहीं लिया था, उसके बावजूद हमने क्लीन स्वीप किया। फ़खर जमान हमारी प्राइम टीम में थे। हमने जानबूझ करके अपनी टीम में फ़खर जमान को इसलिए नहीं लिया कि हम आपको दिखाना चाहते थे कि हम लोग बिना फ़खर जमान के भी विन कर सकते हैं। मैं आपको टीम दिखाऊंगा, हमने क्लीन स्वीप किया। यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी टीम थी। यहाँ पे हमारी टीम में उसामा मीर थे, एहसानुल्लाह भी हमारी टीम में थे, हमारी टीम में अकील हुसैन भी थे, हमारी टीम में शान मसूद भी थे, हमारे टीम में मोहम्मद रिजवान भी थे। अगर हमने यहाँ पे फ़खर जमान को लिया होता तो हमारा पॉइंट कहाँ पे जाता, 90 प्लस इन्होंने पॉइंट दिया। मिनी ग्रैंड लीग भी हमने विन की होती, बट हमने जो प्राइम मेंबर्स को टीम दी थी उसमें हमने यहाँ पे फ़खर जमान को लिया था। बट जो हमने पेड मेंबर्स को टीम दी थी और ख़ुद भी जो मैंने टीम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया था इस ड्रीम इलेवन अकाउंट में, उसमें हमने फ़खर जमान को जानबूझ के नहीं लिया था। अब यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हो कि किसी बड़े प्लेयर को बिना लिए भी अपने कॉम्बिनेशन की वजह से विन कर सकते हैं। फैंटेसी में आपको ये चीज़ सीखनी होगी सबसे पहले कि आपको लगता है किसी एक प्लेयर ने हाफ सेंचुरी मार दी पहली इनिंग में, तो आप डिप्रेशन में चले जाते हो कि अब तो हम हार गए, ये प्लेयर हमारी टीम में है ही नहीं। तो पहले मैच से ही हम आपको ये दिखाना चाहते थे कि फैंटेसी गेम हमारे कंट्रोल में है, हमको पता है कि हम इस मैच में विन करेंगे कि नहीं करेंगे। हम लोग न्यूज़ के बेसिस पे काम करते हैं और जब पीएसएल की बात आती है तो आपको इसी टाइप के मैच देखने को मिलेंगे। लास्ट ओवर तक गेम गया, एक रन से पहले बॉलिंग करने वाली टीम ने मैच को हार गए, पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को जीता। इस तरीके के ही आपको अनप्रेडिक्टेड मैचेस देखने को मिलेंगे, जिसमें आप सभी ने कैप्टन बनाया होगा शाहीन शाह अफरीदी को, बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने हरीस रऊफ को अपनी टीम में लिया होगा, एक ही विकेट उन्होंने लिया। हमने उनको नहीं लेकर के हमने उसामा मीर को लिया, हमने एहसानुल्लाह को लिया, हमने अकील हुसैन को लिया, हमने अपनी टीम में कैप्टन बनाया मोहम्मद रिजवान को। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे सिकंदर रजा को बनाया था, पता नहीं क्या सोच के।
बहुत सारे लोगों ने डेविड विजय को बनाया था, उनको लगा कि इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी चल रही है, जैसे वहाँ पे हम विन कर रहे थे वही सब गलत टीम बना करके यहाँ भी हम विन कर जाएंगे। इसीलिए मैंने बोला ये पाकिस्तान सुपर लीग है, यहाँ पे जीतना हर किसी के बस की बात नहीं है। हम यहाँ पे मोहम्मद रिजवान को हटा के भी जीत सकते थे, हम मोहम्मद रिजवान को हटा रहे थे, यहाँ पे हम फ़खर जमान को ले लेते, दोनों में से एक को हटा करके हमको जीतना था, ताकि आपको ये समझ में आ सके कि फैंटेसी गेम केवल एक प्लेयर की वजह से आप नहीं जीतते या हारते हो, आपके टीम का कॉम्बिनेशन अच्छा होना चाहिए। अगर टीम का कॉम्बिनेशन है तो आप आसानी से विन कर जाओगे। केवल हमने इसमें ही विन नहीं किया, हमने जो कवर किया था South Africa women, New Zealand women, एक और मैच हुआ था वो भी हमने क्लीन स्वीप किया। यहाँ पे देख सकते हो विमेन में विनिंग, पीएसएल में विनिंग। इन्होंने क्या कहा, फ़खर जमान अगर होता तो अल्ट्रा क्लीन स्वीप होता, फिर भी मेंबर ने प्रॉफिट कमाया। एक और मेंबर को आप देख सकते हो, इन्होंने विमेंस वाले में 6000 लगा करके 20,000 विन किया। यहाँ पे इन्होंने 20 में से 14 कॉन्टेस्ट बिना फ़खर जमान के भी विन किए। यानी कॉम्बिनेशन अच्छा हो तो आप विन कर सकते हो। अभी आप कल से देखोगे ऐसी टीम हमारी रहेगी, ऐसे कॉम्बिनेशन हमारे रहेंगे जिसमें फिर से हम एक बड़े प्लेयर को हटाएंगे और प्राइम मेंबर्स को हम उस प्लेयर को लेके देंगे और पेड मेंबर्स को बिना लिए देंगे, फिर भी हमारे पेड मेंबर विन करेंगे और हम लोग विन करेंगे। स्टार्टिंग के 3-4 मैचेज लो इन्वेस्टमेंट वाले मैचेज होते हैं हमारे, उसके बाद से हमारे पीएसएल में जैकपॉट मैचेज स्टार्ट होंगे, जहां जीतना तो दूर की बात है, ग्रैंड लीग में भी आप विनिंग जोन में नहीं आ पाओगे, ऐसे मैचेज होंगे। लेकिन Saga Flashback उनके पेड मेंबर्स हर एक मैच पीएसएल का जीतने वाले हैं, जैसे कि लास्ट ईयर हमने 25 से ज़्यादा मैचेज जीते थे पीएसएल में। तो आज की हमारी टेस्टिंग वाला मैच था, हम उसमें क्लीन स्वीप कर गए। यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा कल का शेड्यूल है, ये 3 मैचेज यहाँ पे कवर किए जाएंगे और आसानी से आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप होते हुए हम दिखेंगे। एक आपको दिखेगा बांग्लादेश प्रीमियर लीग का क्वालिफायर मुकाबला, पीएसएल का सेकंड मुकाबला और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मुकाबले। लास्ट ईयर का अगर आपको विनिंग देखनी है ना, 25 से ज़्यादा मैचेज में हमने कैसे विन किया था, यहाँ पे लाइव विनिंग प्रूफ हमने दिया है जो कि कोई भी नहीं देता है। केवल ग्रैंड लीग की विनिंग दिखाने लगता है कि हमने ग्रैंड लीग में ये किया वो किया। ग्रैंड लीग हर कोई विन नहीं करता है और ग्रैंड लीग विन करके आप कुछ कर भी नहीं पाओगे। एक मैच में आपने ग्रैंड लीग विन की, उसके लिए आपने 3-4 महीना लगा दिया। हर मैच में तो ग्रैंड लीग आप विन नहीं कर सकते हो और 3-4 महीने में ना जाने कितने घंटे आपने बर्बाद कर दिए। टाइम is money कहा जाता है। हम लोग स्मॉल लीग पे काम करते हैं, आसानी से विन करते हैं, क्लीन स्वीप करते हैं और आप भी कर सकते हो। करोगे, आपके पास लास्ट चांस है। इस नंबर पे व्हाट्सएप में मैसेज करना है nine one four zero two double three four seven four. यहाँ पे पीएसएल की पेड मेंबरशिप आपको मिलेगी।
अभी आप जब तीन चार मैचेज में सारे पैसे हार जाओगे तब आपको याद आएगा कि Saga Flashback से अगर हमने पेड मेंबरशिप ले ली होती तो आज वो बात नहीं होती, आज हम विन किए होते। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, समय पर डिसीजन लोगे तभी आप विन कर पाओगे। बजट है तो आप कांटेक्ट करो, अदरवाइज प्रेडिक्शन का वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, Karachi और पेशावर वाला, देखो और विन करो। बट हाई इन्वेस्टर इस वीडियो को देख करके विन नहीं कर पाएंगे, ये उनके लिए जो लो इन्वेस्टमेंट करते हैं। हाई इन्वेस्टर को एक स्ट्रेटजी भी बतानी होती है, लो इन्वेस्टर्स को भी हम लोग स्ट्रेटजी बताते हैं और वो विन करते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं डेली गिव अवे कॉन्टेस्ट के अनाउंसमेंट की। हमने दो क्वेश्चन आपसे पूछे थे। पहला क्वेश्चन ये था कि आ, कितने रन बनाएंगे मोहम्मद रिजवान, और सेकंड क्वेश्चन हमने पूछा था कि शाहीन शाह अफरीदी कितना विकेट लेंगे। तो जिसका सबसे सही और सबसे पहले आंसर आएगा उसको हम विनिंग प्राइस देंगे। यहाँ पे देख सकते हो मोहम्मद रिजवान पचास से ज़्यादा रन बनाएंगे, ठीक है, इन्होंने लिखा है, लेकिन सेकंड क्वेश्चन का आंसर इनका गलत हो गया। शाहीन शाह अफरीदी हारिस रऊफ से ज़्यादा विकेट लेंगे, ये इसमें लिखा हुआ है, लेकिन दोनों ने एक एक विकेट लिया, दोनों ने ही एक एक विकेट लिया, तो इनका ये आंसर गलत हो गया। दोनों आंसर हम गलत मानेंगे। अगर इन्होंने अलग अलग आंसर दिया होता है, जैसे मैंने आपको से दो क्वेश्चन पूछे थे, आपको अलग अलग आंसर देना है दोनों क्वेश्चन का, एक साथ नहीं देना है। तो एक क्वेश्चन गलत हो, आंसर गलत हो गया तो दोनों हम गलत मानेंगे। अलग अलग आपने दिया होता तो आप एक विनिंग प्राइस जीत गए होते। यहाँ पे इन्होंने लिखा है मोहम्मद रिजवान, इनका भी गलत है। मोहम्मद रिजवान ने बहुत ज़्यादा रन बनाए हैं, सिक्सटी सिक्स बनाए हुए हैं, सिक्सटी सिक्स नहीं सेवेंटी फाइव रन बनाए हैं। ट्वेंटी फाइव प्लस रन ऐसे नहीं माना जाएगा, आपको एग्जैक्ट बताना है फिगर। प्लस में तो फिर सब आ जाएगा ना, ट्वेंटी फाइव प्लस, आप जीरो प्लस बोल दो तो ये नहीं ना माना जाएगा। जीरो विकेट ये भी गलत है। चालीस से पचास ऐसे नहीं चलेगा, आपको एग्जैक्ट फिगर बताना है, तो उसके आसपास होगा तो हम विनर बताएंगे आपको। ये भी गलत है, तीन विकेट नहीं लिया है इन्होंने। पंद्रह दो भी गलत है, सात रन और सात रन ही गलत हो गया, दूसरा क्या देखा जाए गलत। यहाँ पे ये भी गलत है, इस तरीके से आंसर नहीं देना है। ये भी गलत है, ये लगभग सही है, ज़्यादा विकेट लेगा, ज़्यादा तो लिया नहीं, बराबर ही लिया, ज़्यादा वाली बात नहीं हुई। इनका भी गलत है। तो अभी फ़िलहाल इसमें किसी का भी आंसर सही नहीं आया है। तो फिर से मैं आपको बता देता हूँ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन का आप आंसर दोगे, जो वीडियो में पूछा गया है, आप दो आंसर दो, दो कमेंट करो, एक में आप एक आंसर दो, एक में आप दूसरा आंसर दो, तब बात बनेगी। लेकिन फिर भी हम एक विनर यहाँ पे अनाउंस कर ही देते हैं जिनका एग्जैक्टली एकदम सही लगभग इनका है, अहमद सिंह। इन्होंने ये बताया है सिक्सटी नाइन, ये काफ़ी करीब है सेवेंटी फाइव के।
तो इनको एक पाँच सौ रुपये का विनिंग प्राइस हम देंगे। तो आपको क्या करना है, इस कमेंट में अपना आपको पेमेंट डिटेल भेजनी है, यूपीआई आईडी भेज देना या पेटीएम नंबर भेज देना, आपको प्राइस मिल जाएगा। एंड इसके अलावा आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी मैसेज करना है, same nine one four zero two double three four seven four पे। इस पे आपको मैसेज करके भी पेमेंट डिटेल आपको देनी है। तो आपको मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेसन। तो इनका एक आंसर सही है, मोस्ट विकेट वाला सही नहीं हुआ, किसी का भी सही नहीं हुआ। आपको ये बताना था कि कौन ज़्यादा विकेट लेगा और कितना लेगा, ये भी बताना था। इनको मैं लिख देता हूँ। तो अब आपको कमेंट जो करना है वो दो कमेंट करने हैं, दो क्वेश्चन के दो कमेंट, तभी तो 500 प्लस 500 आपको मिलेगा। एक गलत हो जाएगा तो दोनों हम गलत मानेंगे। इनका चूँकि बिल्कुल करीब था इसलिए मैंने इनको दे दिया, चूँकि अब किसी को तो देना ज़रूरी है। ये थोड़े रन से चूक गए, बाकी किसी का भी मेरे को उतना एग्जैक्ट नहीं लगा। तो आप सभी को मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेसन। जो हमने नेक्स्ट वीडियो बनाया है उस पर कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्यार करिए और शेयर करिए, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करिए। All the best.